नमस्कार साथियों, Apni University के इस अपने प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। जैसा कि अपन ने कल से मुख्यमंत्री सीरीज स्टार्ट की थी, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इम्पोर्टेंट है ही, बाकी राजस्थान की जो राजनीति समझने के लिए पिछले अपन ने जो 70-80 साल की पॉलिटिक्स है उसको समझने में भी ये महत्वपूर्ण अपन को रहेगी। इसके अंदर कल अपन ने जो हीरालाल शास्त्री हैं, प्रथम मुख्यमंत्री थे, उनके बारे में चर्चा की थी। आज उसी सीरीज का अगला पड़ाव है C.S. Venctachari, जो कि अपने दूसरे मुख्यमंत्री बने हैं, उसके बारे में चर्चा करेंगे। इनका क्या कैरियर रहा था, किस प्रकार से राजस्थान में नियुक्ति हुई थी, क्या उनकी पूरी प्रोसेस रही थी, उसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। सेकंड मुख्यमंत्री बनते हैं अपने C.S. Venctachari. C.S. Venctachari हैं, उनका जन्म राजस्थान में नहीं हुआ था, इनका सुदूर दक्षिण के अंदर मैसूर प्रांत हुआ करता था उस समय, 1899 के अंदर इनका जन्म हुआ था। उसके बाद उन्होंने आईसीएस की एग्जाम पास करके 1921 में सिविल सर्विसेज में भर्ती हुए थे। ये मूलतः यूपी कैडर मिला था और यूपी के अंदर ये इलाहाबाद के कमिश्नर थे। तो इलाहाबाद के कमिश्नर राजस्थान के अंदर मुख्यमंत्री कैसे बन गए, ये कैसे, मतलब ये पूरा का पूरा सिनेरियो कैसे हुआ, इसके बारे में अपन चर्चा करते हैं। देखो, बात है 1945-46 के आसपास की। उस समय जोधपुर जो प्रांत है, जोधपुर प्रांत के अंदर क्या हुआ था कि वहां के जो मुख्य वहां के प्रधानमंत्री थे डोनाल्ड फील्ड, जो अंग्रेज हुआ करते थे, और वो अंग्रेज प्रधानमंत्री हैं। उस अंग्रेज प्रधानमंत्री ने क्या किया, बहुत सारे अत्याचार कर रहे थे। जयनारायण व्यास ने चिट्ठी लिखी थी उस समय जवाहरलाल नेहरू को, और जवाहरलाल नेहरू को चिट्ठी लिख के उसमें उन्होंने बोला कि यहाँ के डोनाल्ड फील्ड जो प्रधानमंत्री हैं जोधपुर के, जोधपुर उस समय रियासत होती थी तो उसका अलग से प्रधानमंत्री होता था, तो डोनाल्ड फील्ड वहां पे बहुत ज्यादा अत्याचार कर रहे थे, जब मन करता तब गोलियां चला देते थे, लोगों के ऊपर खिलाफ बहुत सारी कार्रवाई, जेल में बंद करना, ऐसा सब कुछ हो रहा था। तो उस समय जयनारायण व्यास ने बोला कि यदि इस तरह की हरकतें हुई तो जो प्रांत है, राज्य है, जोधपुर राज्य है और जनता के बीच की जो दूरियां हैं, राजमहल और जनता के बीच की दूरियां हैं, वो और ज्यादा बढ़ जाएंगी और इससे समाधान नहीं होने वाला है। ये सब बात सुन के नेहरू जी हैं वो स्वयं जोधपुर पधारे थे और जोधपुर पधार के वहां के जो तात्कालिक जो उमेद सिंह थे, राजा थे, राजा से बातचीत की, राजा स्वयं उनका स्वागत करने के लिए आए थे। उमेद सिंह ने को नेहरू जी हैं उन्होंने शिकायत की कि ये इस डोनाल्ड फील्ड है, इसको हटाया जाना चाहिए। लेकिन उमेद सिंह ने एक बात बताई नेहरू जी को, बोले इतना बड़ा प्रांत है जोधपुर, इस इतने बड़े प्रांत है, इसकी जो व्यवस्था है, इसकी प्रशासनिक व्यवस्था है, इसको संभाल संभालेगा कौन, इसके लिए कोई स्किल्ड पर्सन चाहिए और वो कौन है आप बताओ। तो जवाहरलाल नेहरू हैं, उन्होंने उस समय इलाहाबाद के तात्कालिक कमिश्नर हैं C.S. Venctachari, उनका नाम लिया, बोले कि इनको यहाँ पे प्रधानमंत्री लगा देंगे, इनका यहाँ पे ट्रांसफर कर देंगे। उन्होंने बाद में हाँ भी बदली, बोले ठीक है।
तो उस समय के तात्कालिक जो कमिश्नर है इलाहाबाद के C.S. Venctachari हैं, उनको जोधपुर का प्रधानमंत्री बना दिया गया। तो सबसे पहले वो क्या बने थे, जोधपुर के प्रधानमंत्री बने थे। जोधपुर के प्रधानमंत्री बनने के बाद देश आजाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में। आजादी के बाद मुद्दा ये था कि कौन सी रियासत है वो पाकिस्तान में जाएगी और कौन सी इंडिया के अंदर आएगी। इन सब चीजों को लेकर चर्चाएं चल रही थी। उस चर्चा के दौरान जो जोधपुर रियासत है, जैसलमेर रियासत है और बीकानेर रियासत है, इसके ऊपर पाकिस्तान के जो जिन्ना है उनकी भी नजरें गड़ी हुई थी। जिन्ना इनसे बातचीत चल रही थी और उस बातचीत के दौरान कराची के अंदर बातचीत हुई। तात्कालिक जोधपुर रियासत है उसके महाराजा हुणत सिंह हैं या हनुवंत सिंह हैं, उनसे चर्चा हो रही थी। उनसे चर्चा हो रही थी तो हनुवंत सिंह को जिन्ना ने एक ब्लैंक कागज दिया था और ब्लैंक कागज के ऊपर उन्होंने बोला कि आपको जो शर्त लिखनी है वो शर्त आप लिख दीजिए, लेकिन आपको शामिल किस में होना है, पाकिस्तान में होना है। हनुवंत सिंह ने सोचा यार ये तो बहुत सही काम किया है। लेकिन उस समय हनुवंत सिंह ने क्या किया, बोले कि जिन्ना को बोला कि जिन्ना साहब मेरे को थोड़ा सा टाइम दो, मैं घर वालों से एक बार बातचीत कर लेता हूं, उसके बाद आपसे बात करता हूं। उन्होंने अपने आसपास के जो सिपाही सालार हैं उनसे बातचीत की। बातचीत करने के बाद सबने यही बोला कि एक दो दिन का टाइम ले लो, शांति से सोच लो, क्योंकि यार ये डिसीजन बहुत बड़ा है। तो हनुमंत सिंह आए जोधपुर। जोधपुर आकर उन्होंने ये बात है वो C.S. Venctachari को बता दी। C.S. Venctachari को ये बात बताई तो C.S. Venctachari सोचे कि यार ये तो बहुत बड़ा फैसला ले सकता है ये राजा भी। तो उन्होंने तुरंत प्रभाव से पत्र लिख के और तात्कालिक गृह मंत्री थे अपने सरदार वल्लभ भाई पटेल, उनको पत्र लिख दिया। सरदार वल्लभ भाई पटेल को जैसे ही पता चलता है कि ये मामला तो गड़बड़ा सकता है, तो उन्होंने तुरंत प्रभाव से हुणत सिंह को दिल्ली बुलाया। दिल्ली बुला के और वहां पे उनकी मीटिंग मीटिंग हुई थी। मीटिंग हुई थी उस समय वीपी मेनन है वो गृह सचिव थे, उनके साथ उनकी काफी मतलब हॉट टॉक भी हुई थी, मतलब गर्मजोशी से बातें हुई थी काफी सारी। और ये भी कहा जाता है कि हनुमंत सिंह ने उस समय अपनी पिस्टल निकाल के और जो उनके खिलाफ वीपी मेनन हैं उनके सर पे भी तान दी थी, लेकिन कैसे भी समझाइश करके, और समझाइश करने में माहिर थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। उन्होंने हर नीति अपना के कैसे भी करके पूरे देश का एकीकरण करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। और उन्होंने उस समय हनुमंत सिंह हैं उनको भी कन्विंस कर लिया। कन्विंस करने के बाद उन्होंने साइन कर दिए थे इंडिया के अंदर विलय पत्र पे। विलय पत्र पे साइन कर दिए। लेकिन हनुमंत सिंह को एक बात खटक गई कि मेरी बात है वो C.S. Venctachari ने केंद्र में कैसे पहुंचा दी, मेरी एक तरह से चुगली कैसे कर दी। तो बाद में वो आते ही तुरंत प्रभाव से जो C.S. Venctachari हैं प्रधानमंत्री के पद से वहां से हटा दिया उनको। वहां से हटाते ही जो बीकानेर के राजा हैं सादुल सिंह हैं, उन्होंने अपना प्रधानमंत्री उनको बना लिया। कुछ समय के लिए वहां के प्रधानमंत्री रहते हैं, उसके बाद में वो राजभवन पहुंच जाते हैं, जयपुर उनको बुला लिया जाता है। लेकिन इसके पैरेलल एक कहानी और चल रही थी। हीरालाल शास्त्री हैं, वो हीरालाल शास्त्री की क्या स्थिति होती है कि आपको कल के एपिसोड के अंदर मैंने ये बात बताई थी कि हीरालाल शास्त्री हैं, उनका ऊपर से हाथ उठ गया था। किसने हाथ उठा लिया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल की मृत्यु हो गई थी। सरदार सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं, उनका एक अच्छा खासा उनको संरक्षण था, तो उसके बाद उन्होंने इस्तीफा दे दिया। इस्तीफा देने के बाद जयनारायण व्यास कोशिश कर रहे थे कि कैसे भी करके मैं प्रधानमंत्री बन जाऊं, यहाँ का मुख्यमंत्री बन जाऊं, लेकिन उनको मुख्यमंत्री नहीं बनाया गया था जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, क्योंकि यहाँ पे अंदर खाने एक पॉलिटिक्स और चल रही थी, जिसकी चर्चा अपन जयनारायण व्यास वाला एपिसोड होगा उसके अंदर करेंगे। तो उस दौरान क्या हुआ था कि कुछ समय के लिए जो तात्कालिक परिस्थितियां थी उनको ध्यान में रखते हुए ऐसे व्यक्ति को मुख्यमंत्री बनाना चाह रहे थे जो बिल्कुल भी विवादित ना हो। अब विवादित कौन नहीं होगा, यहाँ का व्यक्ति होगा वो तो पॉलिटिक्स में घुसा हुआ होगा, तो बोले बाहर के व्यक्ति को, ऐसे व्यक्ति को ले आते हैं जिसका किसी से विवाद से किसी प्रकार का कोई नाता नहीं है। तो उस समय C.S. Venctachari है, उनको प्रधानमंत्री नियुक्त किया जाता है। तो C.S. Venctachari क्या होते हैं, दूसरे मुख्यमंत्री नियुक्त होते हैं अपने राजस्थान के। तो सीएस, और दूसरी बात इनके अंदर एक चीज अपन को और देखनी है, ये दूसरे मनोनीत मनोनीत मुख्यमंत्री होते हैं, इस चीज को भी ध्यान रखना है। 6 जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन से लेके 25 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन तक ये राजस्थान के मुख्यमंत्री रहते हैं। राजस्थान के एकमात्र मुख्यमंत्री हैं जो कि आईसीएस ऑफिसर होते हैं, इंडियन सिविल सर्विसेज के ऑफिसर होते हैं, जिनको मुख्यमंत्री बनाया जाता है। ये राजस्थान के बाहर के हैं, मतलब मैसूर के रहने वाले हैं, राजस्थान के नहीं हैं। राजस्थान में मुख्यमंत्री बनने से पहले ये जोधपुर और बीकानेर रियासत है उसके प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं, ये भी इनके साथ जुड़ा हुआ है। इसके अलावा ये क्या है, आईसीएस या आईएएस ऑफिसर भी होते हैं। जोधपुर और बीकानेर के ये प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं, ये भी बात ध्यान रखनी है। उसके बाद में ये सेंट्रल गवर्नमेंट में इनको बुला लिया जाता है और सेंट्रल गवर्नमेंट में इनको तात्कालिक राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद हैं, उनका सचिव नियुक्त कर दिया जाता है। जैसे ही वो सचिव से रिटायर्ड होते हैं 1958 में, तो 1958 के बाद में इनको कनाडा का कमिश्नर, हाई कमिश्नर बना दिया जाता है, अर्थात राजदूत बना दिया जाता है। तो वहां पे एम्बेसडर बनाकर इनको भेजा जाता है। तो ये पूरी कहानी थी C.S. Venctachari, जिनका जन्म मैसूर में हुआ था और राजस्थान के वो मुख्यमंत्री भी बने थे, उसके बाद कनाडा के राजदूत भी बने थे और इन सबसे पहले वो इलाहाबाद के कमिश्नर थे और कमिश्नर के बाद में वो जोधपुर और बीकानेर के प्रधानमंत्री भी बने थे, राजस्थान के मुख्यमंत्री भी बने थे। ये सब इनका घटनाक्रम था, तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। कल का अपना एपिसोड आगे का होगा, जयनारायण व्यास हैं, उनके बारे में अपन चर्चा करेंगे। ये सीरीज है, इसका मैं आपको पहले ही बता देता हूं, ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये सब चीजें इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन आप राजस्थान की polity समझना चाहते हो उसमें भी ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। तो इस चैनल को शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। आगे इस प्रकार के और वीडियोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you very much for discussion. मिलते हैं कल किसी और इंपॉर्टेंट एपिसोड के साथ।